नमस्कार जन सरोकार मंच गौरा लगातार प्रसारित की जारे कारगमों में हमने वीतेर अभीवार को एक स्टंकला शू करी हमारे साथ आज के प्रमुख ज्वलन्स वालों के संदर्म में अपने राजस्थान के प्रतिष्टेत ही नहीं पुर्य इंदुस्तान के प्रतिष्टेत व्यक्ति अशुक आत्रेजी हमारे साथ बड़े तो अशुक आत्रेजी ने धर्म और राजनिति को चुना कि देश मेहीं नहीं सारी दुन्या में इन दो शब्दों को लेकर बड़ा कंप्रूजन फैला हुआ है तो वह सीधी बात कर रहे हैं तो पिछले एपिसोड में काफी कुछ कहा गया आज हम आपके साथ उसी धारा प्रवाओं को आगे ले जाना चाहते हैं ताकि वह कंसेप्ट पूरा हो जाए और आशोब जी क्या कह अपने सवालों के जवाब में तो मैं अजरनी अशोब जी से आग्रे करूंगा अशोब जी स्वागत है आपका अब मेरा नमस्कार अशोब सकते ना और जंतरोंकार मंसी जुड़े सभी मेरे मित्रवर्ण सबका स्वागत है मैं अपनी बात से रूप करता हूँ और चुकि यह मसला बहुत ही जुलंत है और समसामिक है और चुनोकी से जुड़ा हुआ है और उसी करम को आगे बढ़ाते हुए जो तिसना हमारा विश्य था जो अगधाना ती धर्मगादी थी उसी को एक दूसरे रूप में आगे जो एक कवी भी है चिंतक भी है विचारक भी है मध्यपृदेश के हैं उनकी एक कविता मुझे प्रसंग में याद आ रही है और यह लग रहा है कि सायद इस कविता से यदि हम सुरू करेंगे तो सब कुछ इस पस हो जाएगा नि बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि हम कहां है कहां थे और कहां जाएगे तो मैं अपने मित्र जो महत्रपूर्ल उनकी कुस्तक है बहुत चचित किताब है अथरवा मैं वही वण हूँ अभी इन दिनों में इसकाम भी कर रहा हूं और एक क्लैसिकल किताब है एक एसी किताब जो यह तो नहीं कहता कि बहुत बड़ी कि जाए और वो भी किसी युवा कभी के द्वारा किसी माकाबने की कल्पना परिकल्पना उधरना की जाए तो इसमें कोई विवाद का विशय ही नहीं है कि अब हम आनंद सिंग्र की अथरवाब में वही वहीवन हूं को इधर उधर रख सकते हैं यानि उसको निशित करता हूं पढ़ता हूं इसकी कुछ पंक्तियां कविता कहती है हां कटे हैं हाथ हां कटे हैं हाथ सिस्त्रियों के कटे हैं स्तंग शिश्वों की जीब और मुठों के योवन हां कटे हैं हाथ, इस्तियों के कटे हैं इस्तन्द, शिश्वों की जीव और बूठों के योवन, विरूप और विकृत उनमाद के गौरव करते हैं देश की विभाजन, तो इस देश विभाजन का जो जीता जाकता, जो लमूना है, जो जिस स्मित्री को हम अभी भूले नहीं और उनिश्चित रूप से किसी नकिसी रूप में नहीं, बलकि सीधे तरीके से धर्म के अंधानुकर्म से, धर्म के अंधेपन से, धर्मान दिता से जो जी जूड़ी हुए, जिस सारे मानों मूल्यों को तुरोहित कर दिया, जिस सारे मूल्यों को लगबग गर्थ में डाल तो मित्र अशोक मैं अपनी बात इसलिए भी कहता हूं कि इस निशनसता की घड़ी में इस समय जब दिविराश्ट रवाद का पागलपन सब्परसवार था और पता नहीं किस तरह से अचानक एक नया प्रस्ताव एक नहीं प्रस्ताव ना सामने आगे ही सब को ठीक चल रहा थ घड़ा मिसल्मान था फिस नहीं जुता फुरा देस्ट एक पता नहीं कrum थूस्परस नहीं तिविराश्ट रवाद कari आने बाद पाक जो जनक थे उन्होंने अचारी तो सियात सती उस समय की राजमिती थी उसमय की राजमिती ने क्या गुल खिला एप पुज हो एक inverse सब कुछ हमारी सारी सिस्टम सारी उयान सारी सामाजिक व्यवस्था सब कुछ जो सद्धियोग पुराना जो हमारा सामाजी क्वाचा था जिसमें हम थे बोलते, खाते, पिहते के विदाय लिखते थे, कला की बात करते थे, कहीं किसे प्रगाल्ग विभाजन कहीं दूर दूर तक नजरी नी आते वाः अनी ऊकुशत थे, इसका जो इसतोव था, बहचुट इतने सारे एत्यकरमulsive इतनी आकरमन् विशमता है इतनी गरीबी इतनी हताशा इतनी निराशा थी कि इन्टू देश उपर से नीचे इस तक बाएं से दाएं तक एक और अचानक इस निराश्ट्री विभाजन की जो मान सकता थी उस प्रिशिशोद में लाखों लोगों की हत्या हो गई लाखों लोगों को इस पूरे राश्टा राश्ट में चीचकार किया और उसकी आवाज अंदर तक चुनाईगी उस चीचकार को हम लोग भूल नहीं सकते साहिए सताब दियों तक नहीं भूल चाहेंगे क्योंकि पूरे विश्विस्तर पर मानवता की त्रास्टी की सबसे बड़ी गटना देश का विवाजन भी हो गया उसके बाद जो इस प्रकार से निस्क्रमण हुआ जिस तरह से लोगों ने अपनी पूरी संस्कृती समाज जक्तिकत सारी जो आस्ताय थी उसको उससे उखड़कर उसको छोड़कर के अपने सारे घर-बारों को छोड़कर करके लोग दूजिय सब्सक्राइब करें विस्तापना हो जो हुई वह अपने हम में भयावत तरह दी और विश्विस्तर पर हुआ है क्रांतियां सभी जगे विकिन भारत की जो इत्रास दी वह इसलिए बहुत चिंदा जनक थी क्यों भारत एक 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 बड़ा रास्ता एक महारास की जो दू सब कुछ बतल दिया जाएगा सब कुछ पतानी किस प्रकार से अचानक जो है वह एक पागलपन लोगों पर पूरी पूरी की पूरी जमात पर पूरे रास्त पर पागलपन सवार हो जाएगा और इस रास्तवाद की अवधार्ना दुनिश्यचे रूप से बात में द्वरास जितने डेमोक्रिटिक कंट्रीज बाद में अलग-अलग विश्विस्तर पर क्रांतियों में अलग-अलग हुए उस में वारत भी एक साथ अप्र वाटवाद नियू इन डैट बट ये जो नया पन ये नया उन्माज जो सामने आया सायद हम उसी उन्माज से जुड़कर के अगे कि बात करें तो वह ज्यादा शामिक प्रासंगिक और मेरे ख्यान में हम सभी के लिए जरूरी है तो मित्र में कहता हूं कि वह आखिर अवधार्णा क्या है रास्वाजी या क्या हम आज भी उसी और ना को या उसकी परिश्की कर्पना को ले करके या एक अजीब तरी कि फेंटेसी से फंटासी से जोड़ करके कुछ पता नहीं क्या अजीब करीब सितियों से गुजर रहे हैं कुछ अमझ भी नहीं आ रहा है एवरीधिंग इस मोस्ट गंशुस तुड़े या नोट क्लियर वाट इस गोई तो एपन तुड़े पीपल आप दिस कंट्री जिसक एपना करें नहीं कर सकते हैं जिसकी खल्पना करना हैं कुछ रिखा को सो तो तक किसी से काराइपने का का लिख दिर आउनकिकश्य ऑ छिसके पर जारा रहा हो नंदा तो जा किन खुल जाएगी और पता नहीं किन टेरिटरीज को पार कर लेगी आप घर से बाहर बाहर से नगर नगर से प्रांट से रास्ट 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 और इन गली कुछों में कहां जाके खुल जाएगी कि इसको बुलाना बुसके तो यह जो हमारी स्मृतियां हैं जिनने हम कर लेता है तो यह भी अपना बहुत बड़ा प्रस्थन हैं और क्या यह कालखंड या कोई भी कालखंड इस प्रकार से मानवी मुल्यों का अतिक्रमन कर सकता है मैं तो नहीं मानता है कि अस्थाई तदर्थ व्यवस्थाएं या राजनीती ऐसा करने के लिए सक्षम है क्यों नहीं तूब मैं यह कह सकता हूं कि जब हम बड़े रास्थी महारास्थ की भारत की बात कर दो हमें अज़ानों साल पुनाने लाखों साल पुनाने प्यास को उसकी संस्कृति को उसकी सरोकारों को देखना ही पड़ता है और यहां धर्म अखंडित रूप से धर्म एक दिए वेदों से शुरूओ या प्रीवैदिक काज़ें शुरूओ किसी ने किसी रूब में धर्म का यानि आचरण सुद्धा अंधिता नहीं है धार्मिक सुद्धता आचरण की सुद्धता नीचिओं करना है कि इसले हमने भारतवर्ष में भारत खड़ में आति माता में वेदों में संस्कृती में समद में और उसके ग्लोबली चेहरे को अमने हैं उसे मुझे बूले नहीं और उस आस्ता पर हम नगातार शोड़े हुए और ये हमारे लिए बहुत मुल्यवान एक सार्तक और तार्किक आधार दी तो देखिए कि अब आगे कितने सुदू राष्टा तक हमारी जड़ें गई हैं आप तो कि भात्रोष इसमार लिमिटे टो इस स्मार्टलिटी जड़ें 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 कितने राष्टों या कितने राष्टों कि आरपार जा रहे हैं यू थिंक आप दी मायन तो बहुत राष्टी इस तरफर इस राष्ट का जन्म हुआ इसका विकास हुआ इसका फ्रूब हुआ इसका प्रादुर्भा हुआ इसका आगे विकरजिस्तान हुआ तो भारत वस्कों सब्सक्राइब कर देख सकते हैं किन्तों इस धार्मिक का आज जो संकुक्यत हो गया वह नहीं है एक वाइडर कंटेक्ट में मानव गुल्यों से जोड़े हुए धरोवर के रूप में हम इस धार्मिक विश्वास को इसास्ता को लेते हैं बलग कि इसी अंधी चेतना से अब जानते हैं किसकी लिखी हुए तो यह एक बड़ी प्रसित दिखाविता और मेरे खाल में हमारी प्रश्वाव कि श्वन खळा यहीं से चुरू हो जाई है कि हम कौन पे क्या है तो फिर उन्हें अब वहाँ धर्म नहीं आता है जिस दर्म की हमने की है जिसे हमने किसी मे इर्चीव किया है जिस की धानिक जड़ें बहुत गही हैं जाये वह नहीं चाहिए भरिश्व प्रकार के लिसंखलिक रूप में और रूप करमें मैं किसी ने जर्म का दंडा पकड़ा दिए हैं जिसके रंगों का जिसके रंगों कि और प्रुपार दूर्था धर्म की है। कि किना किसी प्रकार के एक तो कि यह जघंटे आफू के वर्ग झाड़ की किमत इसी लिए मेरे को अकों कब भी तीन आइ quanto की दिश्कराव ब्राइकल फ्रहिव ज़ूद साफ फिर अब हम मापू से जोड़े जोड़े महात्प गांदी है नह से जोड़ें से जोड़ें पटेल अब इस भीडों की रहा यान की जञन année अवाज़ में यह ने रहा है मै वी पहिया हो जो एक मझदूर करा एक किसान की पहिया हो या चर्खाओ कहा हमाँ अब इनका यह लगबक मेह तो हीन और डेटेड और इसको लगबक दोगाने कहीं ऐसी जागे रख लिया है जहां के दूर से इनके आवज में Спर्जात में टिर्टि रो पररिगहां Π embr try तो यह दो यह सिति आध लगबग पैदा हो गई प्रणाली कि बात करें तो जिस प्रणाली को हमने खूनपसीली से सीज़ करके सुरक्षित किया है और जिसकी सुरक्षा की है और जो आज विच्ट में बड़े लोगतंत्री श्व्ष्व व्पी इस तरफ बड़े लोगतंत्री रूप में जो इस्थापित हैं पॉलने नहीं से हौनrzा, इसके तकि तक्रमम हुआ है और उसकी चिंताएं आज राश्व्यादी इसे राजी नीटी ने लगबग कहना दिए कि विरूपित किया तो मैं आप से बताना चाहो कुराना आप याद करी जब प्रभात भेरिया निकलती थी आप सोचेंगी यह जमाना कहां चला है जब चरके चलते से जब में जाते थे पढ़ने के लिए तकली कि एक अलग क्लास होती थी आपको आप खो और सो नाइस कि अमें उस तकली में राश्ट की छवी नगरा उस तकली के पीचेंगी जो मानभी चेतना थी भवष्य था जो हमारा एक लूप लेखा चाहे वो कबीर से जुड़ा हो चाहे और बुराने कहीं ले जाई उसे किन्तु वो एक मानवी चेतना जो शुद्धता थी तो विशुद्धता थी जो आत्मिक आनंद था जिस तरह तकली को आप गुमाते थे और दूप को काते थे वो एक अपने आपने बड़ा संदेश ना उस संदेश के संदर्थ में एकम केते थे विजी विश्वतिरणा प्यारा जंड़ा उचा रहे हैं तो यह इस गाले को आप लाने के वेंट बाजेक साथ बजाई के मैंता ह सा जातर ज़रेक और कर श्यू नहीं करें इसकी कुछ नहीं होने हाँ कि इसमें कितना विश्य है कितना अमर्त निकला है कितनी निधिया निकली कितनी वेलुस्टिक चीजे निकली और वह सुराशु संग्राम जीवन का एक किन्तु इस सुराशु संग्राम को है थी हमने चोटे-मोटे महुत्तों में जड़नों में और किसी प्रकार की पार्टी बर्द्रता से जोड़ दिया या इस प्रकार की जो नकली या वाटवर पॉलिटिकल तरीके से थी हमने इसका कोई इमेजरी कर बनाने की कोश्चिक तो य झृर्धा सांब वास्त्मत में मेरी टेसंस्सों अचाना से वाहख है। रचोति काहन है कि क्षेत्रबाद दो चैनल दोग्ष्ट्चार आज में हमारी जंता को बुरी तरह कोदें और इस्तिति हमारी राजनीती में स्लोगतांतिक पृणाली में ऐसी हो गई है कि जिसे जिसके बारे में वही बात आती है मुझे वह आज अच्छी तरह वह करता में सामने आगे में बता रहा हूं तीन थके थक यह रंगों का नाम है आजादी जिससे पएया डोगता है मैं थोई लोटा के दे रही है जिस यह इतना से अच्छी तो धर्म की जो धर्मांदता है समाज की जो अंधरूपता है हमारी वेवस्ता की जो धिरोधावास की प्रुवतियां है हमारे संग्ठनों की हमारे राजनीती की जो आपसी जो कंटरिक्शन्स हैं जो एनलिटिकल जिनकी कहना सबी देशों में हमें कहीं न कहीं किसी न किसी रूप से ऐक आग धधदक ती नज़रा आपी है चाहि हरोशेमा हो जाए सीरिया हो पाकिस्तान लोग एक निस निता दके लिया गया दें पहले मैंने राजकोर्ट में अपनी एक फिल्म का परदर्शन किया था, उस फिल्म का नाम था दा इन्वर्टेटरी, बापू दा इन्वर्टेटरी, और ये फिल्म मैंने डिजिटल माध्यम से लगबक दो हजार फोटोस बापू की फोटोस लेकर के और अखबारों के सुष्मान है उस फिल्म की है अंगर्जी मैं फिल्म है तो वो फिल्म की रहीं और बार-बार वैसी छोटी फिल्मों की तरफ लॉटने की कोशेश करता हूं या मुझे जाने की इच्छा है, तो मित्रों मैं किसी बड़े अभियान बड़ी क्रांती बड़े सफने की बात नह एक चोटा संदेश, एक बहुत चोटे बिचान, और एक लगु मादव वादी, जो मेरा एक चोटा सा मेरा एक आकांक्षा है, या मेरा जो शरूप है, एक मेरी चोटी सी जीजेव साथ वो यह है कि कि वी शुट नौट तिंग वेरी हाई, वी शुट तिंग इसमाल, सिस इसमाल इजमी है, हम चोटी आकांक्षा है, सजीव आकांक्षाओं को मुझ्मान करें, हम चोटे सपने देखें और उन सपनों को बड़ा बनाने को पसे, मेरे क्यार मेरे, यदि हम उन चोटे सपनों को बड़ा बड़ा सकेंगे, तो बीज मैंसे बरग photon को पईदा के सबसेंगे, और यह हमारी अस्वट चेतना, अस्वट की जो हमारी अउधाना है, भार्कि अऊधाना वही है, वह है वह वन, वही है वह जिजी विशा, जिसकी हम कल क्यों करते हैं दन्यवाब बाद मुश्वाइब अभी हम अशोग आतरेजी को सुन रहे थे यह यात्रा अनुवरत चलेगी आज के सवालों के साथ और मुझे पूरा विश्वास है कि अशोग जी अपने साथ इस तरह जुड़ते ही रहेंगे और हम उनके विचार जोलंत सवालों पर आज के सवालों पर उनके विचार से लावनित होते ही रहेंगे इसी भावना के साथ हम फिर अगरिम रभीवार को ग्यारा बजे उनसे फिर में लेंगे फिर नए सवालों के साथ फिर नए प्रशनों के साथ आ बहार अशुप जी संधिवार पर